तो जी मैं आज शेयर करने जा रही हूँ माई weight loss journey के बारे में। तो जी अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग गाइस, कैसे हो आप लोग? उम्मीद है कि खैरियत से होंगे सभी और आप लोगों की दुआओं की वजह से अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हूँ मैं। तो जी आ, मेरी वेट थी आ, पहले जब मेरी शादी हुई थी तो तब मेरी वेट थी 55 से 56 होती थी। फिर मेरी बच्ची होने के बाद मैं वेट गेन कर ली, फिर मेरी वेट होती थी 65 एंड 66 के बीच। फिर ऐसे ही रहती, कुछ साल ऐसी थी, फिर मैं वेट ज़्यादा गेन कर ली तो फिर मेरी वेट हो गई 69। तो तब कुछ मतलब इस तरह की कमेंट मिलती थी मुझे कि तुम तो मोटी हो, ये वो, तुम्हें ये नहीं सूट करेगा, वो, इस तरह की बातें सुननी पड़ती है। फिर फ़र्क नहीं पड़ी मुझ पर, ऐसी मैं मजाक समझ के वो बात टाल देती। फिर ऐसे ही सुनते सुनते एक दिन ये बात सुननी पड़ी कि बहुत ज़्यादा बुरी लगने वाली बात, तो वो बात मैं तब सीरियसली ली, दिल पे लग गई वो बात। तो मैंने सोचा चलो weight loss करते हैं, कैसे करूँ? तब ना थी यूट्यूब, ना थी कुछ सोशल मीडिया के बारे में कुछ भी आइडियाज़, कुछ भी नहीं थी, मोबाइल भी नहीं थी, मोबाइल थी छोटी सी मोबाइल। तो फिर मैंने सोचा कैसे करूँ, तो वो मैंने मन में एक होती है ना चैलेंज कि नहीं मुझे करनी है किसी भी करके। तो फिर मैं वेट जब वेट की ना तो देखी सेवेंटी, फिर कुछ दिन बाद देखी सेवेंटी टू, ओ my God. फिर मेरी दिमाग एकदम सटक गई। मैंने सोचा कैसे कम करूं मैं, मैं तो रोज़ रोज़ गेन ही कर रही हूँ वेट। तो तब मैंने सोचा चलो धीरे धीरे खाना पीना कम करते हैं। तब पता उतनी होती नहीं थी कि कौन सी चीज़ में कितना कैलोरीज है, क्या है, फैट है, कितना प्रोटीन है, ये सब कुछ भी नहीं थी आइडिया। फिर धीरे धीरे खुद ही खुद ही ट्राई करते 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 कम की। पहले तो खाना पीना बिल्कुल ही छोड़ दी थी, बहुत कम खाती, बहुत ज़्यादा, खुद को तकलीफ़ दे दे के कम कर ली पहले। फिर आई ये हाथ में फ़ोन, ये एंड्रॉयड फ़ोन। फिर धीरे धीरे सोशल मीडिया के साथ मैं क्या बोलते हैं, कनेक्ट हुई। फिर धीरे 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 जानकारी लेते लेते माशाल्लाह से अभी हर चीज़ पता होती है अभी कौन सी चीज़ में कितना कैलोरीज़ है, कितना प्रोटीन है, कितना फैट होती है तो वो सब मैं ख्याल रखती हूँ। फिर अभी मेरी वेट है माशाल्लाह से fifty seven oh my God ये भी बहुत हैरान होने वाली बात है मेरे लिए। तो चलो शुक्र है अल्लाह का fifty six fifty seven fifty eight ऐसे ही होती है। इससे ज़्यादा मैं होने नहीं देती हूँ। तो उस दिन उस इंसान ने ऐसी कमेंट नहीं करती तो शायद मैं वैसे ही रह जाती, बट वही कमेंट मेरी, वो कमेंट थी बुरी, बट वो कमेंट ही मेरी लाइफ एकदम बदल दी। तो जो भी है गाइस, अभी मैं स्मूदी बनाने लगी हूँ एप्पल एंड बीटरूट की। तो प्रॉपरली वेट लॉस करने के लिए प्रॉपर तरीके से तो कुछ कुछ चीज़ फॉलो करनी होती है। ऐसी नामुमकिन वाली कोई बात नहीं है, हर चीज़ हम कर सकते हैं। और मैं ये चीज़ अचीव की हूँ, बहुत खुशी मिली है मुझे। अभी मैं खुद को टाइम देती हूँ, तब मैं खुद को टाइम देती नहीं थी। और घर बैठे बैठे की मैं वेट लॉस, ना कि जिम ना वर्किंग, कुछ भी। तो चले सुकून के साथ अपना नाश्ता एंजॉय करते और कुछ भी आप लोग वेट लॉस के बारे में जानना चाहते हो या फिर मन में कोई सी भी क्वेश्चन है तो मुझे कमेंट ज़रूर करना। और भी कुछ आ, सुनना चाहते हैं मेरी लाइफ की बारे में कुछ भी चीज़ तो ज़रूर कमेंट किया करें। अपनों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी किया करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट कोई ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, अल्लाह हाफिज़, थैंक यू फॉर वॉचिंग।